राम राम भाई शारे बाड़ भाई हैं नमस्कार गुरू जी नमस्कार सबसे पहले पोटा व्लोक्स के सभी व्यूवर को मेरी राम राम और आज भाई को मैंने बोर टाइम हो गया था मिलने कई इच्छा थी आज भाई यहां पर ओफिस आया हुआ है तो आपको भी मेरे आप सेड्यूल क्या रहे इस्टडी गा तो गुरू जी काफी सालता है इस चीज में आजूकेसन में तो गुरू जी बताऊंगे आपने कितने साल होगे सर वैसे मेरे कोवे से पढ़ाते टाइम है लगबग सात साल होगे सात साल का एक्सपिरियंस है और आपने दिल्ली पुलिस और चंडिगड़ पुलिस की जो त्यारी कर रहे हैं दिल्ली पुलिस की बहुत अच्छी पोस्ट हैं चंडिगड़ पुलिस की 700 पोस्ट हैं तो जितने भी करने वाली है। तो देखो मैं एसा टीचर हूँ जो अमेसा है ना कोई बी अच्छी चीज है चाहे मेरा कोई competitor ही क्यों नाओ मैं उसकी भी recommend करता हूँ SSE गड़ना चकर की book है ना वो मेरे को GS के लिए best लगी अगर बच्चा दो से तीन बार उस book से go through हो जाए तो आराम से ना उसके 50 में से मैं कहूंगा लगबग 40 प्लस question AGT's देखने को मिलेंगे और कोई बच्चा अगर अर्याडा की लेवल की exam की त्यारी कर रहा है तो वो leucenter भी पढ़ सकता है मेरे साब से चंडिगड पुलिस के लिए और दिल्ली पुलिस के लिए GS के लिए SSE गड़ना चकर की book है best रहेगी जो गड़ना चकर में क्या होता है कि जो previous year के question है लग बगए आप देखोगे 1988 में से लेकर आज तक जितने भी question है न और SSE की एक patron रहता है जैसे दिल्ली पुलिस का मैं अगर बात करूँ previous year question से related question का concept वो पूस्ते है और meds की अगर मैं बात करूँ तो meds के लिए RS अगरवाल के साथ बच्चे जा सकते है या राकेस यादवसर के साथ जा सकते है तो ये और reasoning की मैं बात करूँ तो reasoning की सिख्वाल publication की एक अच्छी बुक आती है एसचंद की अच्छी बुक आती है वो तो बच्चे पर depend करता है कि वो पढ़ता केस है और आज कल competition का दोर है और मैं मेरी वीडियो में अवेशा साइरी के साथ ही सुरुआत करता हूँ तो बच्चों को एक ही बात कहना चाहता हूँ वो कहते हैं ना लग चुकी तलब मंजिल की खुद को आग की बटी में जोंक देंगे ठोकरे कहती है मारा जाएगा मगर होसले कहते हैं देख लेंगे देख लेंगे चलो होसला होना चाहिए यह सर की बात बहुत सही है और सर आप यह बताओ जो कर मैं जोईनिंग पर मिलता रहता हूँ बच्चा रहे तो कुछ बच्चे नोगाँ आठ गंटे पढ़ना है कई चार गंटे पढ़ना है तो आपके इसाबता कितने गंटे ले जरूरी है अगर मैं कहूँ कि एक सेड्यूल होता है कि बच्चे चार बजे उठकर बच्चों को पढ़ना चाहिए इसा कुछ भी नहीं है स्टडी को बच्चे को अपने हिसाब से डालना है अगर वो दिन में अगर उसको कमफटर लगता है कि दिन में वो पढ़ सकता है तो दिन में पढ़ ले और रही बात आठ गंटे पढ़नेगी है तो में जिके का टीचर होने के नाते में बताता हूं कि जैसे लाइक है कोई भी हमने एक टोपिक, UNO का टोपिक उठालिया सियंकतरास्टरसंग उठालिया उसमें कम से कम वो 5 पेजों का पूरा topic होगा और उस 5 पेज में एक्जाम में 1 पेज आएगा, तो बच्चे को ये पता होना चाहिए कि ये 1 पेज एक्जाम में आएगा तो चारों को वो skip करना, सिके किस हिसाब से skip करेगा, वो तो जैसे previous exam आज के time में, त्यारी के time में मैं ये कहता हूं बच्चे को मोक टेस्ट ज़्यादा देने चाहिए जैसे लाई के दिल्ली पुलिस का एक्जाम है तो प्रिवियस ये पेपर उठाओ और डेली एक मोक टेस्ट लगाओ और उससे ना उसकी स्पीट एंड एक्यूरेसी भी बनेगी और बच्चे में ऐसे भी देखे हैं जो है ना मलब एक्जाम टाइम में मलब वहापे सही फील कर लेते हैं लेकिन वो प्रेक्टिस नहीं करते मोक की तो आंस्वर सीट में वो रोंग आंस्वर बराते हैं तो जितना ज्यादा मोक लगाएगा ना तो बच्चे में कॉन्फिडेंस आएगा और मैं यही कहता हूं बच्चे को चाहिए आप है ना मलब रिलेक्स होके पड़ो चार से पांच गंटे पड़ो बहुत होता है जीवन में मैं कहता हूं अगर आपको ऐसा लग र और मैं में बच्चे से लेक्सन ले लाएंगे लेकिन आपको एक है पता होना चाहिए मनलब आप किसी भी टीचर को फोलो करते हो उसको फोलो किजीर मैं एक एसा योट्यूवर रहा हूं बच्चे जानते भी होंगे मैं अमेशा कहता हूं आप चाहिऑ मेरा चेनल मत देखी आपको जो टीचर की वीडियो ची लगे वो देखो, लेकिन न, एक प्रोपर एक टीचर को आप फोलो करो, उसको फोलो करोगे न, तो वो जो चीजें बताएगा अपने experience से, आप उसको implement करोगे न, अमेशा ये की बात केता हूँ, एक ही चोखट पर सर जुकाओ, तो सकून मिल अक्सर बटक जाते हैं, वो लोग जिनके हजारों खुदा होते हैं, तो आप एक ही बुक को बजाएद कई बच्चे क्या होते हैं, कि आज के टाइम में मार्केट में एक ट्रेंड है, आज कोई भी नई बुक आती है, उसमें 10 पेज है न, वो नई मिलेंगे आपको starting वाले, बचा सोजता है, इस बुक में सारा कुछ डेटा नया आगया, मैं ये बुक ले लेता हूँ, और वो 10 ही पेज पढ़ेगा, 11 पेज वो नहीं पढ़ पाएगा, मैं कहता हूं, बजाए हम 10 बुक पढ़ने की, एक बुक को 10 बार पढ़ लो, आराम से सिलेक्सन हो जाएगा, औ में कोई दोरा है नहीं है, और AJGS टीचर में अमेशा से बच्चों को कहता हूँ, कि आप मोक टेस्ट, SSC गढ़ना चेक्करी की बुक है, उसको 2-3 बार आप आराम से पढ़ो, और ऐसा पढ़ो, कि एक मलब आपको साथ की साथ है ना, जैसे एक कम्प्लीट टोपिक आज है, यूए नो का कम्प्लीट टोपिक पढ़ा है, फिर उसके प्रीविएस येर लगा कर देखो, अगर वो सही हो रहे है ना, तो आपकी त्यारी बिल्कुल सही चल रही है, और मैट्स और रीजनिंग है, अगर जिसका मैट्स अच्छा है ना, डेफिनेटली रीजनिंग को पता है, कई बार ना, रोंग नंबर से राइट मेसेज आ जाता है, और बच्चा फिर मोबाइल में ही अपना ध्यान देता है, तो मोबाइल से केवल आपको अगर किसी दिन में आपको देखना है कि आज मेरे को परदीप सर की, या किसी और सर की वीडियो देखनी है, तो लाइबरेरी में आप बेड़ते हो, वो वीडियो डाउनलोड कर लेना, और शाम को मोबाइल का अगर नेट बंद करके डाउनलोड वीडियो जादा देखो, इसमें बच्चे का टाइम बरबाद है, नहीं होगा, और जब भी पढ़ने बेठो ना, तो दिमाख में मतलब है, यह रहना चाहिए, कि मेरे को पढ़ना है, दोखा नहीं देना है, कि मैं मतलब कई बच्चे से होते हैं, कि मैंने देखे हैं, कि सर मैं चार गंटे पढ़ता हूँ, तो वो गड़ी देख कर पढ़ते हैं, इनसान को मतलब है, यह होना चाहिए, कि मैं अपने आपको दोखा न करें पढ़ें लेकिन मैथ और रीजनिंग ये प्रैक्टिस के बगेर नहीं आएगी आप प्रैक्टिस सेट ज्यादा से ज्यादा लगाईए और कोई भी आपको एक अध्यापक अच्छा लगता है लाइक राके से आदव या अभीने सर्मा कोई भी मैच का टीचर अच्छा ल के लिए है नहीं वह क्या होता है कि एक बच्छे का जुड़ा होता है देखो कई अध्यापके से होते हैं जिसके पास बहुत ज्यादा नोलेज होती है लेकिन वह अपनी नोलेज डिलीवर करता है ना तो वह कोई मेरे को पढ़ा रहा हो हो सकता है वह मेरे से बहुत अच्छ को फोलो मत कीजिए जो भी अच्छा लगे ना जहां से भी अच्छा लगे हर एक मलब यूट्यूब चैनल को आपको सब्सक्राइब करना चाहिए पता नहीं किस यूट्यूबर की कौन सी वीडियो आपके हित में हो जाए और आपकी वीडियो तो देखो मेरे को भी परसनली ब भाव लगेगा कि यह अध्यापक मेरे सामने बेठा है और मैं इससे पढ़ रहा हूं चाहिए आप मोबाइल में पढ़ रहे हो उससे आपका जुडाव हो जाएगा तो जो भी अध्यापक है अध्यापक सभी अच्छे होते हैं देखो कोई भी पढ़ाएगा मैं अपनी और से 101% देता हूं और भी अध्यापक अपने देंगे तो आपको यह चूज करना है कि किस अध्यापक का पढ़ाया हुआ एक्जाम में आ रहा है यूट्यूब पर आप है ना कोई भी एक सिंगल टोपिक अगर आपने बाबर के बारे में सर्च किया है कम से कम 500 वीडियो आ जा बात सर और इसमें चंडिकेट पुलिस में इंगलिस नहीं आती बता हूं है हाँ चंडिकेट पुलिस में तीनी सब्जेक्ट रहेंगे 50 नंबर की GS का पार्ट रहेगा और 35 और 15 में यह आपकी एक तो मलब रीजनिंग रहेगी और एक आपका मेच यानि दोनों 50 नंबर के आ आती है 60-70 रुपे की मार्केट में आ जाती है वो पढ़ लो बेस्ट है उससे बाहर कंप्यूटर कभी नहीं जाता दिल्ली प्लिस इसमें इंगलिस का देखो रोल मेंसा यही रहता है कि इंगलिस को पढ़ने के लिए आप एक प्लिंटू पेर अमाउंट बुक हाती है नितू में की आप किसी भी SSE CGL वाले बच्चे से टोपर से किसी से पूछ लेना इंगलिस में उनकी बुक का कोई मुकाबला नहीं है देखो मैं अपनी जैसे कोई भी मेरे से पूछता है ना कि बुक से अच्छी हर राइटर अपने और से अच्छी लिखता है जिस बुक की आपको मतलब है बासा समझाए वो बुक आप ले लीजिए मैं भी SSE CGL करना उसके लिए तो बताओ तो इंगलिस में बलेक बुक सुनी थी वह उन्हें की है यह नितु में की है अच्छी लेड़ा था कि बलेक बुक कर लेंगे लेंगे वोल्यूम टु या पता नहीं क्या लें नहीं की है इंगल्यूम кли Glass ala आपने बात चीत करे रहे हैं तो मैं तो मुरकताई माननू के आपने मेरा यह बेष्ट है ज़्कर और जो सब्सक्ति अभी कोई बीस में परफेक्ट है और जो कहता है उसमें न स्क्राफ। सुरू हो जाएगी मैं आज भी न मनलब है जब गुर्कुल फतेवाद कभी आप विजिट करना वहां पर जरूरतमन बच्चों के लिए हमने गुर्कुल ओपन किया हुए तो उस गुर्कुल में भी मैं बच्चों को एक ही बात सिखाता हूं कि बेटा आप आ रहे हो तो अपन करने के लिए त्यार रहे मैं बच्चों से यहि कहुँगा कि आज आप मेहनत कीजी आपके मपापा आपको मदलब है कुद के पैसे लगाकर आपको लेपटॉप चाहिए तो लेपटॉप दिला रहे है और कुछ भी आपको चाहिए तो चीजे और ये आगे बढ़ने वाली है तो इसका एक ही इलाज है कि आप है ना ये 2024 में गोवर्मेंट कोई भी हो हमें उससे मतलब नहीं है कोई भी गोवर्मेंट होती है जब election होती है तब बरतिया निकालती है हरियाना में भी बरतिया निकली होई है चंडिगड पुलिस दिल्ली इसी से मतलब नहीं है एक पोस्टें ले लो और आपका सेटल हो जाओ और एक जब आप जोब लग जाओगे तो आपकी तीन पीडी समर जाएगी एक तो हमारी खुद की पीडी समर जाएगी एक हमारे ममी पापा को ममी पापा हमसे कुछ नहीं मांगते चाहिए आप उनको शिक्षा दे सकते हो और एक जितने भी बच्चे हैं आज में लगब गुरकुल में परदी भाई महिने में कम से कम 20-22 बच्चे जोब लगे हुए वेसे भी मिलने आ जाते हैं तो मैं उनसे एक ही बात करता हूँ कि आप जिस भी प्रोफेशन में हो कोई भी काम इमानदारी से क करना क्योंकि एक इमानदारी ही वो चीज है जो औरों से आपको अलग करते हैं और कोई भी काम करो सबसे पहले उसमें आपको अपना फाइदा जरूर देखना है अगर हम अपना फाइदा नहीं करेंगे तो हम समाज का कभी फाइदा नहीं कर पाएंगे पहले आप अपने ब अगर मेरे पास कुछ होंगे तो मैं अपने उस कुछ में से किसी के लिए आज हमने गुर्ट कुर खोर रखा है अगर कुछ थे और ये सारा मेरा नहीं है ये प्रम्पिता परमात्मा का आशिरबाद है और बच्चों का प्यार है जिसे कोई बच्चे की कोई मैंलोकोर्स बच्चे जुड़ने के लिए वहां पर भी तयारी चल रही है शरी है हाँ गुर्कुल में भी बेच है चल रहे है फते अबाद में गुर्कुल है सरका और नामात्र फीस पर सर तयारी कराम है कल एक बंदे नह बताया है इस आरमाप की बात करी तो वह कहरे रही तो बहुत ही कम अब जो इसे बुकें आती है जैसे लग बगे हमारी खुद की 10 प्लस बुकें आ गई है उससे रेवन्यू आता है या दुरीना पर अपने पेड कोर्स है उससे रेवन्यू आता है तो उसका कुछ परसेंट इससा हमें वहां पर है क्योंकि आज के टाइम में ये कहता हूँ क दुआइं जरूरी है और ये चोटी-चोटी दुआइं होती है था आजे किस मुसीपत से बचा दे मैं तो हमेशा एगी बात कहता हूँ आप कहीं याद करो मत करो दुआओं में जरूर याद करना दुआओं वह शक्ती है जो मानलब ुकुछ नहीं कर रहा ये बच्चे कहत जैसे आप आज दुरीना के ओफिसे आए हुए हो हम मिलकर मतलब समाज में कोसिस करते हैं कि कुछ बदलाव लाए मैं यह नहीं कहता कि प्रदीप सर समाज को बदल सकता है लेकिन हम अगर सभी मतलब एक साथ आएंगे ना तो समाज में परिवर्तन जरूर आएगा जोब लगे दो बच्चों को जोब लगने में मदद जरूर करना अगर यह चेन उनको कहना आगे दो की यह चेन अगर बना दीना तो कोई भी जरूरतमन बच्चा है ना सिक्षा से बन चेते पैसे के आबाव में नहीं रह पाएगा ना जी बहुत बड़ी अबाद करिया अपने और जो आप फतेवाद में पीजी बगेरा है मिल जाते हैं से कोई दिक्कत नहीं है रहने बगेरा की चलो जी वो बच्चा आका जुड़ सका है सर की बात अपने शुन ली और बाई या वीडियो इस नहीं यह त्मनाई कि आपकी कुछ मदद दोस्का है कुछ नोलेज सर ने अपनी सेर करी ओके सरे दन्यावाद सदा अपना टाइम दिया और इतने प्यार और इजदी वाई मजा आगया सरतर मिल गए और यह तो देखो प्रेम प्यार की ओना भी चाहिए और मैं बच्चों से भी कहूंगा कि कोई भी आपके पास कोई भी महमान आए या आप कहीं जाओ रस् की चीजें रिपीट होगे चलो दन्यावाद सर थेंक यू